भाई स्वागत है आप सभी का wifistudy studios पर, which is a part of Unacademy option visible to everyone. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का wifistudy studios पर। क्या मैं विजिबल और ऑडिबल हूं? जल्दी से एक बारी कमेंट लिखिएगा, क्या मैं विजिबल एंड ऑडिबल हूं आप सभी को? जल्दी से एक बारी कमेंट बॉक्स पे लिखिएगा, ठीक है। फिर स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को और बढ़िया तरीके से जो अपने क्वेश्चन है वो सभी करने वाले हैं हम science के धमाका क्लास में, ठीक है। बस एक चीज बता देता हूं कि आपका एक मैराथन होने वाला है कल दोपहर को साढ़े तीन, ठीक है। ट्रिक मैराथन होगा, कुछ यूनिक लेकर आया हूं आपके लिए, जिसमें आप क्या है एक ही बार में सारी ट्रिक रिवाइज कर सकते हो और नई नई ट्रिक भी पढ़ सकते हो। ऐसी ऐसी ट्रिक है जो हम एक ही क्लास में कवर करने वाले। कहां पर याद रखिएगा, wifistudy studios पर, कहां सॉरी wifistudy चैनल पर, ठीक है। कहां पे करेंगे? wifistudy जो मेन चैनल है वहां पर होगा, ठीक है। स्टूडियोज पे नहीं हो रहा ये सेशन, ये wifistudy चैनल पर हो रहा साढ़े तीन बजे, ठीक है। मिस मत करिएगा इस सेशन को, ठीक है। बढ़िया तरीके से करना है दोपहर को साढ़े तीन बजे। अभी करते हैं science की क्लास को स्टार्ट, फिर और सभी सेशन एज इट इज जो होते हैं, CURRENT AFFAIRS है, ठीक है, नौ बजे का, ठीक है, ये सभी सेशन होंगे। अभी CURRENT AFFAIRS नौ बजे है, ठीक है। ये science के क्वेश्चन कर लेते हैं एक बारी पूरे जितने भी हैं, एक बारी सेशन को शेयर करना। जैसे पहला क्वेश्चन देखो आप सभी के सामने, जल्दी से बताइएगा पहले क्वेश्चन का आंसर क्या है। नमस्कार भाई सभी को, पहले क्वेश्चन का आंसर बताओ सारे के सारे, पहले क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। आज सुबह क्लास इसलिए नहीं हुई थी, थोड़ा सा ना IB के लिए थोड़ा सा आपको ना गाइड करना था, ठीक है, तो वो कर दिया है। अब कल दोबारा जो टॉपिक वाइज क्लास होती है ना वो सुबह होगी, ठीक है। सुबह नौ बजे टॉपिक वाइज क्लास जो होती है वो होगी। जैसे अब आप ये क्लास क्वेश्चन देखो कि name a gas which is used in making the chloroform, ठीक है। अब क्लोरोफॉर्म क्या है, सी एच थ्री सी एल होता है ना, ठीक है, सी एच थ्री सी एल होता है ना। तो बहुत बेसिक फंडा है, क्लोरोफॉर्म को बनाने के लिए हम मीथेन को यूज करते हैं। कैसे कि जो मीथेन होता है ना सी एच फोर, उसमें क्लोरीन ऐड करा जाता है और क्लोरीन इसके एक हाइड्रोजन को रिमूव करके क्या बनाता है, सी एच थ्री सी एल बनाता है, ठीक है, सी एच थ्री सी एल बनाता है, ठीक है। तो इसी हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए, मेरे हिसाब से क्लोरो, क्लोरोफॉर्म का आंसर क्या होगा, मीथेन आंसर होगा, ठीक है, मीथेन आंसर होगा। हम क्या कंसेप्ट समझ रहे हैं, रट्टा नहीं मार रहे, कंसेप्ट समझ रहे हैं बेसिक सा, ठीक है, बेसिक सा कंसेप्ट है जो आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं भाई, शेयर करना सेशन को। जैसे ये क्वेश्चन देखो, एन ईसीजी, अब ईसीजी की बात हो रही है, ये तो आप सभी जानते हैं कि ईसीजी हम किसका कराते हैं, हमारे शरीर का ऐसा कौन सा भाग है जिसका हम ईसीजी कराते हैं, जल्दी से बताइए, शरीर का ऐसा कौन सा भाग है जिसका हम ईसीजी कराते हैं, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, दिल का कराते हैं, ठीक है। ईसीजी किसका होता है, बेसिकली अगर आप किसी कार्डियोलॉजिस्ट के पास जाओ तो वो सबसे पहले कहेगा कि भाई ईसीजी करा दो अपना, तो ईसीजी इसका आंसर क्या है, ठीक है, हार्ट इसका आंसर है। चलो एक और देखो, अगर एक व्यक्ति मायोपिया से सफर कर रहा है, मायोपिया मतलब सिर्फ वो पास का देख रहा है, नियर साइटेडनेस है, नियर साइटेडनेस है, ठीक है, नियर साइट है, ठीक है। अब सवाल ये पूछा जा रहा है कि मायोपिया का अगर दिक्कत है, सिर्फ पास का देख पाता है, दूर का जरा भी नहीं देख पाता, तो उस केस में कौन सा लेंस यूज कर सकते हैं इसको करेक्ट करने के लिए? बताइए कौन सा लेंस यूज कर सकते हैं। बेसिक है भाई, शेयर करना सारे के सारे, ठीक है, जल्दी से बताइएगा, बेसिक है, शेयर करना सारे के सारे। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, कौन सा लेंस यूज किया जा सकता है, ठीक है, मायोपिया को करेक्ट करने के लिए कौन सा लेंस यूज किया जा सकता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, कनकेव लेंस इसका आंसर है, ठीक है, याद रखिएगा कनकेव लेंस इसका आंसर है, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल, ठीक है, कनकेव लेंस इसका आंसर है, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है जो आपसे पूछा जा सकता है, जो आपसे पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर कोई बोले ना मायोपिया की जगह इधर हाइपरमेट्रोपिया है, हाइपरमेट्रोपिया है, ठीक है, तो भाई हाइपरमेट्रोपिया को करेक्ट करने के लिए भी होता है वो कन्वेक्स लेंस है। याद रखिएगा कोई भी और सेशन हो, मैं आठ बजे वाला सेशन मिस नहीं करने के लिए कहूंगा, क्योंकि मैं कल सैटरडे संडे परसों जो है सैटरडे संडे को भी ये सेशन लगा रहा हूं, ठीक है, कि science आपकी कंटिन्यूएशन में रहेगी, आठ बजे का सेशन मिस नहीं होना चाहिए wifistudy studios पर, ठीक है। जैसे अब ये क्या है, कन्वेक्स और कनकेव का आपको पता चल गया। अब नेक्स्ट देखते हैं एक और क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे, कर रखा है क्वेश्चन ये हमने, बताइए which disease of plant is known as ring disease, बताइए कौन सा रिंग डिसीज है, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर। कौन सा डिसीज जो प्लांट का है जिसे हम रिंग डिसीज कहते हैं, ठीक, कौन से डिसीज है प्लांट का जिसे हम रिंग डिसीज कहते हैं, बेसिक है यार, ठीक है। Wilt of potato is a ring disease, wilt of potato is a ring disease, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है साथ के साथ, मैं आपको बता रहा हूं प्लांट हार्मोन्स और प्लांट डिसीज, ये दो टॉपिक जिसमें से क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट मिल रहे हैं, ठीक है। तो इन दो टॉपिक को हमेशा <coughs> दिमाग पे रखो, ये दो टॉपिक आपको मिल सकते हैं पेपर में। जैसे ये क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर बताएगा, ठीक है, बताइए turquoise is a ore of which of the following, ये किसका क्या बोलते हैं, ठीक है, अयस्क है। टर्कोस से हमें क्या मिलता है, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, टर्कोस से हमें क्या मिलता है, बहुत महत्वपूर्ण सवाल इस क्वेश्चन का आंसर क्या है भाई, शेयर करना सेशन को जल्दी से बताएगा। टर्कोस से हमें क्या मिलता है, इससे हमें मिलता है कॉपर, तांबा, ठीक है, याद रखिएगा इससे हमें क्या मिलता है, कॉपर, तांबा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक कि भाई टर्कोस से हमें क्या मिलता है, कॉपर मिलता है, तो ये कॉपर का अयस्क है, <coughs> ठीक है, कॉपर का अयस्क है। एक और क्वेश्चन देखिए, हाँ जी, कोवेलेंट बॉन्ड किससे बनेगा, ये हो गया है क्वेश्चन पहले भी। <coughs> ठीक है, कोवलेंट बॉन्ड किससे बनता है? तो याद रखिएगा ऑक्सीजन और क्लोरीन से। किससे? ऑक्सीजन और क्लोरीन। देखो मैंने पहले भी बता रखा है कि भाई जब ऑक्सीजन और क्लोरीन की बात करूं तो ये दोनों एक दूसरे के साथ शेयरिंग कर सकते हैं, है ना, दोनों एक दूसरे के साथ शेयरिंग कर सकते हैं। तो भाई आठ बजे ये सेशन स्टार्ट होता है, नौ बजे खत्म होता है, ठीक है, नौ बजे फिर मैं CURRENT AFFAIRS स्टार्ट करूंगा। ऑक्सीजन और क्लोरीन का क्वेश्चन आपको मिलता है, ये क्वेश्चन दिमाग में रखिएगा। ऑक्सीजन और क्लोरीन का आपको क्वेश्चन मिलता है, ये क्वेश्चन दिमाग में रखिएगा। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या। Cell membrane contain some biochemicals, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, that are responsible for cell recognition and adhesion, ठीक है, जो सेल रिकॉग्निशन और एडहेशन दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। सवाल अब ये पूछा जा रहा है, सवाल अब ये पूछा जा रहा है इसमें से कौन सा, इसमें से बायोकेमिकल है, बताइए इन चारों में से कौन सा बायोकेमिकल है, जल्दी से बताइएगा, जो कि सेल रिकॉग्निशन और एडहेशन दोनों के लिए रिस्पॉन्सिबल है। जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का, अच्छा क्वेश्चन है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ठीक है, मैं आपको बता भी चुका हूं, ऐसे क्वेश्चन आपको बहुत मिल रहे हैं, मैं आपको वही क्वेश्चन करा रहा हूं science का, इस क्लास में वही क्वेश्चन करा रहा हूं जो आपको हंड्रेड परसेंट पेपर में मोस्ट एक्सपेक्टेड मिल सकता है, वो कोई भी एग्जाम हो चाहे, ठीक है। ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड इसका आंसर। <coughs> चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का आंसर बताइए क्या है, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का आंसर जल्दी से बताइएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर क्या है बेटा, मिल जाएगी, ठीक है। जो भी बच्चा कह रहा है, सोनिया जैसे कह रही कि नौ बजे वाली क्लास नहीं मिलती, वो मैं अभी लिंक डलवा देता हूं डायरेक्टली। हाँ जी, कौन सा इसमें से मून पॉल्यूशन से संबंधित है, कमेंट करिएगा कौन सा इसमें से मून पॉल्यूशन से संबंधित है। मैंने आपको बता रखा है कि भाई ये दो तीन चीजें ऐसी हैं जो हमारा रिवाइज करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब जब पेपर आपके नजदीक है ना, तब आपका रिवाइज करना बहुत जरूरी है। जैसे टार्डिग्रेड्स और वाटर बियर्स, ये दोनों रिवाइज करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। तो आंसर इसका क्या है, सी है, बोथ ए एंड बी। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, who is known as a father of genetics? Father of genetics George Mendel है, आसान क्वेश्चन है, ठीक है। चलो ये क्वेश्चन करा रखा है मैंने, बताइए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है, ठीक है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये प्रैक्टिस भी करना पड़ेगा कि आपको आपसे उत्प्रेरक के ऊपर, ठीक है, पीडीएफ मिल जाएगी, सभी को पीडीएफ मिल जाएगी। क्लास डेली आठ बजे होती है, पीडीएफ की टेंशन ना लो, पहले क्वेश्चन पे फोकस करो। अभी एक घंटा है, पूरा क्लास लेनी है, ठीक है, क्वेश्चन पे फोकस करो। जैसे ये, ये क्वेश्चन है, ठीक है, कैटलिस्ट इंक्रीज करता है रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन कैसे, जल्दी से बताइए। <coughs> कोई भी उत्प्रेरक, ठीक है, रासायनिक प्रतिक्रिया जो है उसको बढ़ाता है किस तरह से, जल्दी से बताइए किस तरीके से बढ़ाता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
बताइए किस तरीके से बढ़ाता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। किस तरीके से बढ़ाता है, डिक्रीजिंग द एक्टिवेशन एनर्जी। कुछ बच्चे क्या करते हैं, इधर गलत कर देते हैं, सोचते हैं एक्टिवेशन एनर्जी को इंक्रीज करके कैटलिस्ट ऐसा करता है। याद रखिएगा एक्टिवेशन एनर्जी को डिक्रीज करके करता है, एक्टिवेशन एनर्जी डिक्रीज करके होती है, ठीक है। ए आंसर नहीं है, बच्चे इसका आंसर लगाते हैं इंक्रीजिंग और आंसर क्या है, डिक्रीजिंग है, ठीक है भाई। शेयर करना सारे के सारे बच्चे सेशन को, एक बार शेयर कर दो सारे के सारे बच्चे सेशन को, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका answer decreasing the activation energy है, इंक्रीजिंग द एक्टिवेशन एनर्जी नहीं है। क्वेश्चन का ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, ठीक है। अपने जो कोर्सेज है वो भी लाइव है, अपने जो कोर्सेज की डेट है वो 15 फेब होगी है कंप्लीट बैचेस की, कि आप सारे जुड़ सकें इन बैचेस में, और कंप्लीट बैचेस आपको एसएससी और सीईटी में मिलने वाले हैं, ठीक है। गोल क्या सिलेक्ट करिएगा, जैसे आप मान लीजिए रीजनिंग, मैथ और इंग्लिश ये सब कुछ पढ़ना चाहते हो जीके science के साथ साथ, तो ये कंप्लीट बैच आपको एसएससी में मिल रहा है, इसमें कॉस्ट कम है आपकी। आप एसएससी गोल सिलेक्ट करिए, गेट सब्सक्रिप्शन में क्लिक करिए, मंथ सिलेक्ट करिए और रेफर कोड यूज करिए लाइव अमन, ठीक है, live Aman refer code use करिए, ठीक है, अपना डिस्काउंट बढ़ाने के लिए रेफर कोड में, ठीक है। ये आपका तरीका है। और देखिए क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, जल्दी से बताइएगा, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, who among the following discovered the blood group, बताइए, बड़ा आसान क्वेश्चन, ब्लड ग्रुप की डिस्कवरी किसके द्वारा की गई, जल्दी से बताइएगा, ब्लड ग्रुप की डिस्कवरी किसके द्वारा की गई, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, कार्ल लेडस्ट्रेन इसका आंसर है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है। हमें ये तो बेसिक है ना, ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है जो आपसे अभी पूछा जा रहा है कि भाई ब्लड ग्रुप की डिस्कवरी किसके द्वारा की गई, सब जानते हैं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ठीक है। लेकिन आसान क्वेश्चन भी आपको पेपर में मिल रहा है, जैसे ये क्वेश्चन देखो थोड़ा मुश्किल हो गया क्वेश्चन, ये क्वेश्चन मुश्किल हो गया, आप बताइए अब इस मुश्किल क्वेश्चन का आंसर कौन कौन बता सकता है, <clears throat> बताइए इस मुश्किल क्वेश्चन का आंसर कौन कौन बता सकता है। देखिए आप कभी भी <coughs> डॉक्टर के पास जाओ ना तो वो आपका टेम्परेचर अगर बहुत ज्यादा ना उसको कम करने के लिए एक ड्रग दे देता है, ठीक है। Substance which are used to bring down the temperature in high fever, आपको बहुत ज्यादा अगर बुखार होगा ना तो बस एक ही ड्रग मिलेगा, वो ड्रग क्या होगा, ठीक है, एंटीपायरेटिक। वो क्या होगा, <coughs> वो एंटीपायरेटिक ड्रग होगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एंटीपायरेटिक ड्रग होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है, महत्वपूर्ण सवाल है। चलो एक और क्वेश्चन देखो, what is the equilibrium distance of hydrogen atom, hydrogen atom का इक्विलिब्रियम डिस्टेंस क्या है? ये मैं आपको तीन चार बार कराऊंगा जब तक जब तक आपको ये एग्जैक्टली याद नहीं हो जाता ये क्वेश्चन, क्योंकि यार ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कहीं पे भी कि भाई हाइड्रोजन एटम का इक्विलिब्रियम डिस्टेंस बहुत ज्यादा फैक्चुअल क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा फैक्चुअल क्वेश्चन है, आपको इस पे फोकस करना पड़ेगा। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, 0.74 आर्मस्ट्रॉन्ग इसका आंसर है।
ठीक है, 0.74 एमस्ट्रॉन्ग इसका आंसर है। What is the stress known as when there is, ये क्वेश्चन नहीं करना, करा छोड़ दिया था मैंने, हटवाया भी था कि भाई ये क्वेश्चन नहीं करने वाले। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताएगा। हाँ जी बताइए, ब्लड का कलर रेड होता है, इसका कारण क्या है? ये ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपसे कि भाई आपको रीजन टाइप क्वेश्चन पूछे जाते हैं या एप्लीकेशन। science के दो पैटर्न के क्वेश्चन बहुत ज्यादा मिल रहे हैं, ठीक है। ठीक है, क्या आपको आवाज क्लियर है सभी को? क्या आपको आवाज क्लियर है सभी को? ए टू जेड बच्चे को आवाज क्लियर है? ठीक, कोई नॉइस पोल्यूशन तो नहीं आ रहा, नॉइस कुछ खराब तो नहीं आ रहा बीच में? जल्दी से एक बार कमेंट करो, क्या नॉइस खराब तो नहीं आ रहा बीच में? बिल्कुल ओके है ना, आवाज बिल्कुल ओके है सभी को? ठीक है, चलो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, ब्लड रेड कलर का होता है, उसका कारण क्या है? हीमोग्लोबिन होने की वजह से, हीमोग्लोबिन होने की वजह से। ठीक है, मुझे तो उम्मीद है कि आवाज बिल्कुल ओके है, थोड़ा बहुत जरा सा साउंड अगर ठीक है ऊपर नीचे है तो फिर उसका देख लेंगे। ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है, चलिए ऑलमोस्ट ओके है। ठीक है, चलो एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Which light is least effective in photosynthesis? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। ठीक है, आपसे पूछा जाए प्रकाश संश्लेषण में कौन सा प्रकाश जो है सबसे प्रभावी है, जल्दी से बताइए कौन सा प्रकाश जो है जो कि सबसे प्रभावी है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? जल्दी से बताइए कौन सा प्रकाश जो है वो सबसे प्रभावी है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? दिमाग पर रखिएगा ग्रीन लाइट। ठीक है, ठीक है, ग्रीन लाइट जो है ना आप याद रखिएगा, जैसे अब हम Unacademy की कभी क्लासेस लेते हैं ना, बीच में पीछे क्रोमा लगा होता है ग्रीन कलर का, क्योंकि वो सबसे लीस्ट इफेक्टिव होता है। ठीक है, लीस्ट इफेक्टिव होता है, इसलिए ग्रीन लाइट यूज की जाती है और ग्रीन लाइट ही इसका आंसर। थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 18। ठीक है, लेकिन ऐसे क्वेश्चन आपको पेपर में बहुत मिलते हैं, मुश्किल है थोड़ा सा क्वेश्चन, लेकिन आपको पेपर में ऐसे क्वेश्चन बहुत मिलते हैं। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या। हाँ जी, प्लांट में कैम्बियम की वुडन एक्टिविटी को इंक्रीज करने वाला, that increase the activity of cambium in the wooden plant, कौन सा है बताइए, कौन सा हार्मोन है that increase the activity of cambium in the wooden plant? <coughs> Answer क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? जिब्रेलिन इसका आंसर है। ठीक है, दिमाग रखिएगा, जिब्रेलिन इसका आंसर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है। चलिए ये क्वेश्चन नहीं करना, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या। महत्वपूर्ण सवालों में से एक है, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण सवाल जो है ना उनमें से एक है ये क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21। ठीक है भाई, जो जो बच्चा इस क्लास में जुड़ रहा है, 8 बजे की टाइमिंग को याद रखिए। <coughs> आठ बजे की टाइमिंग को याद रखिए कि भाई आठ बजे आप wifistudy studios पे आके मस्त पढ़ाई कर सकते हो। जैसे ये कह रहा है ब्लड कैरप्लस कौन सा है जो कि डिसीज के अगेंस्ट रेजिस्टेंस बिल्ड करता है, कि मतलब अगर कोई बीमारी आने वाली है तो उसको रेजिस्ट करने की कैपेबिलिटी बनाता है शरीर में। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और दिक्कत की बात क्या है, इधर एक लिम्फोसाइट दे रखा है और इधर एक ल्यूकोसाइट दे रखा है। अब मुझे बताइए क्या आंसर होगा, जल्दी से बताइएगा। लिम्फोसाइट और ल्यूकोसाइट में क्या ऑप्शन होगा सही, ठीक है। आंसर क्या है इसका? ल्यूकोसाइट इसका आंसर, ल्यूकोसाइट इसका आंसर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन नहीं कर रहे, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। Tamarindus indica is the scientific name of which of the following, जल्दी से बताइएगा किसका साइंटिफिक नेम है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या, ठीक है। टैमरिंडस इंडिका किसका साइंटिफिक नेम है, ठीक है। इमली का ही ऑब्वियसली नाम से ही पता चल रहा है। बताइए कौन सा ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है यूनाइटेड नेशन का। क्वेश्चन सारे आप एक्सेस करो जल्दी जल्दी, जितना जल्दी एक्सेस करोगे उतना जल्दी सीखोगे, ठीक है। मैं आपको एक ही चीज कहता हूं कि आप, जैसे मैं आपके लिए कल जो एक सेशन लेके आ रहा हूं, ट्रिक सेशन, ठीक है, ट्रिक मैराथन लेके आया हूं, वो एक ऐसा टॉप क्लास है जो कि मतलब यूनिक है, जिसमें आप क्या है एक ही साथ सब कुछ पढ़ लोगे, <coughs> ठीक है। वो ट्रिक क्लास आपकी कितने बजे होगी, मिस मत करना उस क्लास को। क्लास आपकी साढ़े तीन बजे होगी। कितने बजे? दोपहर को साढ़े तीन बजे। कहां पर होगी? wifistudy यूट्यूब चैनल पर, ठीक है। wifistudy भी होगी, जो wifistudy मेन चैनल है वहां पे होने वाली है साढ़े तीन बजे दोपहर को। खुद जुड़ जाना उस क्लास में, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर है यूनिसेफ, इसका आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन कंप्लीट नहीं है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। इसमें से जैसे हमारा फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है ना, हमारा क्या होता है, ठीक है, फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है, वैसे ही थ्री चैम्बर्ड हार्ट किसका होता है, कमेंट करिएगा। थ्री चैम्बर्ड हार्ट किसका होता है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, ठीक है। थ्री चैम्बर्ड हार्ट किसका होता है, जल्दी से कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइएगा। थ्री चैम्बर्ड हार्ट किसका होता है, जल्दी से बताइए। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए। थ्री चैम्बर्ड हार्ट किसका होता है? चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है आंसर किसका, लिजार्ड इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, ये मुश्किल क्वेश्चन है लेकिन हमें पढ़ना पड़ेगा पूरा, ठीक है, क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए भी पढ़ना पड़ेगा। Inhibition of photosynthesis in high presence of oxygen in plant is called as what. ये पूरा जो पूरा प्रोसेस है, ये एक नया प्रोसेस जो आपको पता होना चाहिए कि आ, अगर आपके प्लांट में ऑक्सीजन की प्रेजेंस में <coughs> इनहिबिशन होता है तो उसे हम क्या कहते हैं। ये प्रोसेस मैं पहले आपको एक्सप्लेन भी कर दूंगा, ठीक है। बर्बर्ग इफेक्ट कहते हैं इसे, ठीक है। इसके लिए थ्योरी का कोई कंसेप्ट चैप्टर लेके आना पड़ेगा जिसमें मैं आपको पूरा इफेक्ट समझा सकूं, ठीक है। डायग्राम से ही समझ आएगा ये, तो अपन लोग डायग्राम से कर लेंगे, ठीक है। जॉस जो होता है, जबड़ा जो होता है, किसमें नहीं होता, बताइए किसमें जबड़ा नहीं होता, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। <clears throat> जबड़ा किसमें नहीं होता, कमेंट करेगा। निम्नलिखित में से कौन सा है जिसमें जबड़ा नहीं होता? क्वेश्चन नंबर 28 का आंसर बताइए। ठीक है, देखो यार बहुत बेसिक है, जबड़ा किसमें नहीं होता, ठीक है, प्रोटोकोडेट्स में नहीं होता। किसमें? प्रोटोकोडेट्स में नहीं होता। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। Cell become turgid because of which of the following? Cell become turgid because of, ठीक है, which of the following, comment करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। क्वेश्चन नंबर 29 का आंसर बताइए। ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? एंडोस्मोसिस का आंसर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। <coughs> चलो एक और क्वेश्चन देखिए, थर्म किसकी यूनिट है, कमेंट करिएगा। थर्म किसकी यूनिट है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, आंसर क्या है, थर्म किसकी यूनिट है? <coughs> ठीक है, therm is the unit of heat, ठीक है, therm is the unit of heat. एक और क्वेश्चन देखिएगा, बताओ क्वेश्चन नंबर 31 थोड़ा सा मुश्किल है, ठीक है बेटा, विसल नहीं आ रही है, थोड़ा सा मेरा गला सा खराब हो रहा है ना उसकी वजह से, ठीक है, कफ कोल्ड हो रखा है थोड़ा सा, ठीक है। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा। अगर आपको बोला जाए कि एक व्यक्ति है जिसको डायबिटीज तो है ही, ये तो पता ही है, बस इतना कह रहा है कि इंसुलिन का इंपैक्ट ही नहीं हो रहा कुछ, ठीक है, इंसुलिन का कोई इंपैक्ट नहीं हो रहा, तो वो किस डायबिटीज का पेशेंट है? डायबिटीज 1 है या डायबिटीज 2 है? क्योंकि दो तरीके की डायबिटीज होती है, एक जेनेटिक होती है और एक नॉन जेनेटिक होती है। अब आपसे जेनेटिक नॉन जेनेटिक का डिफरेंस पूछा जा रहा है सीधा। अगर इंसुलिन का इंपैक्ट कुछ काम नहीं कर रहा तो वो क्या है? टाइप 2 डायबिटीज, टाइप 2 डायबिटीज है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। ये क्वेश्चन नहीं करना, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। क्वेश्चन नंबर 33 का आंसर बताओ। एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर कौन सा टेम्परेचर है, जल्दी से बताइएगा। एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर कौन सा टेम्परेचर है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? अब ये बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, अब इसमें ना कुछ भी ये ऑप्शन जितने भी दिख रहे हैं ना, ये क्वेश्चन सही नहीं है, ठीक है, ये ऑप्शन ये वाला सही है, ठीक है। मॉलिक्यूलर मोशन सीज हो जाता है, मॉलिक्यूलर मोशन सीज हो जाता है, तो आंसर इसका क्या है बेटा? मॉलिक्यूलर मोशन सीज होने का क्वेश्चन। जो भी बच्चा नया आ रहा है ना इस क्लास में, इस चीज को दिमाग में रखो, आपको क्या सर्च करना है, बस एक चीज सर्च करनी है यूट्यूब पे। आप इस क्लास के जस्ट बाद सर्च करना, काम आपके बहुत आएगी। अगर आप मुझसे डेली पढ़ना चाहते हो और आप रेगुलरली फ्री क्लासेस में भी बेनिफिट लेना चाहते हो, स्पेशल क्लासेस में भी, प्लस कोर्सेज में भी, आपको बस यूट्यूब पे सर्च करना इंडियन पॉलिटी, इस क्लास के जस्ट बाद करना आवश्यक है आप सभी के लिए। इंडियन पॉलिटी सर्च करो, ठीक है, इंडियन पॉलिटी सर्च करना इस क्लास के बाद यूट्यूब पे, और उस वीडियो को एक बार जरूर देखना। 6 घंटे का मैराथन होगा, 6 आवर्स का मैराथन, उसे एक बार जरूर देखना। 6 आवर का मैराथन है मस्त तरीके से, ठीक है, 10-15 मिनट देख लेना, कोई दिक्कत नहीं होगी, आपको पूरा पता चल जाएगा मैं कहां कैसे पढ़ाता हूं, ठीक है। 1 किलोवाट आवर किसके इक्वल है, कमेंट करेगा। <clears throat> एक किलोवाट आवर जो है किसके इक्वल है? 3.6 मेगाजूल के। बेटा इंडियन पॉलिटी सर्च करना है, 6 आवर का मैराथन है बस इतना, अमन सर भी मत लगाना बाद में, सीधा इंडियन पॉलिटी सर्च करो, मोस्ट लवेबल यूट्यूब वीडियो है ये, ठीक है। तो भाई वन किलोवाट आवर किसके? 3.6 मेगाजूल के इक्वल है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ये क्लास ऐसी है, अगर कोई सैटरडे संडे कहना कि सर कुछ स्पेशल पढ़ाते हो क्या, मैं नहीं पढ़ाता स्पेशल सैटरडे संडे को, मैं फ्राइडे को पढ़ा देता हूं, जैसे मैं ट्रिक पढ़ाने वाला हूं कल, ठीक है, wifistudy चैनल पर। सैटरडे संडे को मैं आपके लिए ये कंटिन्यूएशन में 8 बजे का सेशन लेके आता हूं science का, क्योंकि science कंटिन्यूएशन में करने का फायदा है, ठीक है, दिमाग रखिएगा, ठीक है, science कंटिन्यूएशन में करने का फायदा है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, कल भी क्लास होगी, name the catalyst, catalyst word किसके द्वारा दिया गया था? ये जो टर्म है कैटलिसिस, ये किसके द्वारा दिया गया? इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, सारे के सारे इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। ये जो कैटलिसिस वर्ड है ये किसके द्वारा दिया गया? कमेंट करिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। तो याद रखना, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? बेर्जलस के द्वारा दिया गया। किसके द्वारा? बेर्जलस के द्वारा ये टर्म कैटलिसिस दिया गया, ठीक है। थोड़ी बहुत बफरिंग होगी, उसकी वजह से क्लास स्किप मत करना, थोड़ी बहुत बफरिंग हो सकती है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। एक या दो सेकंड की बफरिंग हो रही है यार, ज्यादा नहीं हो रही है, ठीक है। बताओ क्या है इस क्वेश्चन का आंसर। ये भी अच्छा क्वेश्चन है। कह रहे कि भाई जैसे सेल बिल्डिंग ब्लॉक है लाइफ का, लाइफ जो है किससे बनती है? सेल से बनती है। ऐसे ही, ठीक है, ऐसे ही आपसे पूछा जाए अमीनो एसिड बिल्डिंग ब्लॉक है किसका, कमेंट करेगा। Amino acid is the building block of which of the following, ठीक है भाई जल्दी से शेयर करो सारे के सारे, इस वॉचिंग 400-500 होना चाहिए इस समय, इतना अच्छा क्वेश्चन हो रहा है इस क्लास में, ठीक है। दिमाग रखे, जल्दी से शेयर करो, आप ही की क्लास है, <clears throat> ठीक है। आंसर किसका? प्रोटीन इसका आंसर। एक और क्वेश्चन देखिए, आरबीसी का लाइफ स्पेन कितना है? <coughs> जल्दी से बताइए आरबीसी का लाइफ स्पेन कितना? आरबीसी जो ब्लड सेल होते हैं वो कितने समय तक रहते हैं? ठीक है, 120 दिन के लिए, ठीक है। कभी कभी ना ऑप्शन में ऐसे आता है कि 100 से 120 और दूसरा ऑप्शन दिया जाता है 120 से 140। अब इस क्वेश्चन में अगर आपको मिल जाए तो दिक्कत हो जाती है, तो याद रखिएगा ऐसे टाइप के ऑप्शन में भी ना यही याद रखना कि भाई 120 इज द मैक्सिमम, ये 120 मैक्सिमम है, ठीक है, 120 मैक्सिमम है, मिनिमम नहीं है, ठीक है, याद रखिएगा 120 मैक्सिमम है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। थोड़ी सी बफरिंग हो रही है, इसकी वजह से क्लास स्किप ना करें। क्या मैं विजिबल हूं सभी को?
चलो I am visible, हाँ विजिबल हूं, कोई दिक्कत नहीं है, एक सेकंड का बफरिंग लैक हो सकता है कभी कभी। अब ये कह रहा है कि भाई कौन सा इनकरेक्ट है, 38 क्वेश्चन का आंसर बताइए, सारे अटेम्प्ट करो क्वेश्चन, कौन सा इनकरेक्ट है इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, कौन सा इनकरेक्ट है भाई। डेली 8 बजे देखना स्टार्ट कर दो, 8 पीएम पे ये सेशन डेली देखना स्टार्ट कर दो, ठीक है। wifistudy studios पर ये सेशन रेगुलर है अपना, ठीक है। चाहे किसी भी आप देखो ना किसके लिए क्लास स्टार्ट करी है ना, मैंने ऐसा बोला कि मैं एसएससी को पढ़ा रहा हूं ना, मैंने बोला railway को ना, मैं डिफेंस को, मैं सभी एग्जाम के जो एस्पिरेंट्स है ना, ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम science है, science सभी के लिए सेम रहेगी यार। अगर railway वालों के लिए हाइड्रोजन का फॉर्मूला एच है, ठीक है, एलिमेंट का सिंबल एच है, तो भाई एसएससी वालों के लिए भी तो एच ही है, ठीक है। उसमें कुछ आप स्पेसिफिकेशन क्लासिफिकेशन नहीं कर सकते, और क्लासिफिकेशन की स्टडी को टैक्सोनॉमी कहते हैं, ठीक है। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इनकरेक्ट क्या है। लैक्टोमीटर क्या है, स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ लिक्विड है, गलत, ठीक है। It is specific gravity of milk, ठीक है, स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ मिल्क। चलिए आंसर इसका बी है, ठीक है, क्योंकि ये ही स्टेटमेंट का था, बाकी ये भी सही है। एनीमोमीटर और सेस्मोग्राफ अर्थ का, एनोमीटर विंड का है, और ये हाइड्रो हाइग्रोमीटर वाटर वेपर का है, तो ये सब चीजें हैं, ठीक है, बेसिक क्वेश्चन है। हाँ जी, ये आर्किमिडीज प्रिंसिपल का डेफिनेशन है, है ना, सबके लिए है भाई, सबके लिए, ठीक है। मैं आपको मैं आपको कह तो रहा हूं कि अगर आप चाहते हो कि मैं कैसे पढ़ाता हूं, एक बार ही पता कर रहा था किसी टीचर से डेली पढ़ने से पहले एक बार ही पता कर लेते हैं कैसे पढ़ा रहा है, तो वो आप बस यूट्यूब पे एक बार इंडियन पॉलिटी सर्च करना, आपको बता चुका हूं इस क्लास के जस्ट एंड होते ही, ठीक है, इंडियन पॉलिटी सर्च करना, 6 घंटे का मैराथन, उसके 5-10 मिनट की वीडियो स्टार्टिंग की देख लेना, ठीक है। अगर एक बॉडी फ्लोट कर रही है तो वो कितना लिक्विड डिस्प्लेस करेगी, वो हमेशा उसके वेट के इक्वल होगा। ये आर्किमिडीज प्रिंसिपल कहता है। ये क्या कहता है? आर्किमिडीज प्रिंसिपल कहता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है, बताइएगा। Microbial degradation of nitrates into atmospheric nitrogen is known as what? जल्दी से बताइएगा, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है, microbial degradation of nitrate into atmospheric nitrogen is called as what? ये पूरी प्रोसेस कौन सी है? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है, आंसर क्या इसका? डीनाइट्रिफिकेशन इसका आंसर। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, हीलियम गैस, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। अब ये ना कंपैरिजन वाला क्वेश्चन आ गया, कंपैरिजन वाले क्वेश्चन ना ज्यादा गलत होते हैं, एक चीज दिमाग पर रखना, जब हम कंपैरिजन वाला क्वेश्चन करते हैं ना वो ज्यादा गलत होते हैं, ठीक है। एक बार क्वेश्चन को सोल्व करो, खुद आंसर बताओ, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। कंपैरिजन वाले क्वेश्चन ज्यादा गलत होते हैं, एक चीज आपको भी पता है, लेकिन फिर भी आप ट्राई करिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा।
ठीक है, याद रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाए ना कि हीलियम गैस के ऊपर क्वेश्चन आ रहा है, कह रहा है कि helium gas is filled in the balloon instead of hydrogen, उसका कारण क्या है? उसका कारण क्या है? उसका बहुत बेसिक कारण है। कुछ बच्चे कहेंगे कि लाइटर देन हाइड्रोजन कारण है, ठीक है, यही गलती होती है, ठीक है, यही गलती होगी। आपसे कभी भी इस क्वेश्चन का आंसर आए तो इसका आंसर लगाएगा नॉन कंबस्चल, ठीक है, नॉन कंबस्शन है इस वजह से, ठीक है, इस वजह से यूज किया जाता है, फटता नहीं है वो, ठीक है। और लाइटर वाला जो कह रहे हो ना कि लाइटर जो हाइड्रोजन है, ठीक है, वो भी बताऊंगा। हीलियम गैस को क्यों डाला जाता है और हाइड्रोजन का कोई कंपैरिजन ना दिया हो, तब याद रखना लाइटर देन एयर ऑप्शन में लिखा हुआ, ठीक है। मैं आपको एक क्वेश्चन और कराऊंगा कल, ठीक है, दिमाग रखिए, एक क्वेश्चन और कराऊंगा कल, तब आपका आंसर ये वाला होगा, ठीक है। क्वेश्चन दो है, ठीक है, गलती करते हैं बच्चे, ठीक है। अभी इसका आंसर नॉन कंबस्शन है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, टर्मरिक इज मॉडिफाइड वर्ड, <coughs> हल्दी किसका शोधित रूप होता है? जल्दी से बताइएगा, हल्दी किससे बनती है, कमेंट करिएगा, <coughs> बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। स्टेम का है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। Red blood cells are produced by which of the following, ठीक है, red blood cells are produced by which of the following, RBC किससे प्रोड्यूस होते हैं, कमेंट करिए। अच्छा क्वेश्चन, प्यारा क्वेश्चन है भाई, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, आरबीसी किससे प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का बेटा, दिमाग में रखना है इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है याद रखिएगा, RBC are produce in bone marrow. देखो आरबीसी प्रोड्यूस बोन मैरो में होता है, हम जानते हैं कि भाई बोन मैरो में प्रोड्यूस होता है, ठीक है। अगर कोई कहना कि ये खत्म किसमें होता है, ये खत्म किसमें होता है, तो ये भी याद रखना स्प्लीन इसका आंसर होगा, स्प्लीन में खत्म होता है। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि ये खत्म किसमें होता है, तो स्प्लीन में खत्म होता है, ठीक है। बेटा जो भी बच्चा इस क्लास को आज देखने आया ना, ये क्लास ऐसा नहीं है कि आप कोई स्पेशल कोई क्लास देख रहे हो, डेली बेसिस पे देखो। मैं कहता हूं हमेशा निरंतर प्रयास क्या है आपको सफल बनाता है, ठीक है। अगर आप एक दिन बारह घंटे पढ़ रहे हो, दूसरे दिन एक घंटे पढ़ रहे हो, तो वो बारह घंटे बेकार है आपके, ठीक है। लगातार आठ बजे इस क्लास को wifistudy studios पे देखोगे ना, तो आपको दमदार कंटेंट मिलेगा और डेली का इतना क्वेश्चन आता है, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, normal stress to the volumetric strain. मैं आपको कल क्वेश्चन कराया था हुक्स लॉ का, मैंने कल क्वेश्चन कराया था हुक्स लॉ का, मैंने कल आप परसों आपको कराया था यंग्स मॉडुलस का। अब बस वही है, इसमें अब कह रहा है कि भाई नॉर्मल स्ट्रेस है और वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन है, ठीक है, दोनों चीजें, और इनके रेशो को हम क्या कहते हैं, ठीक है, इसके रेशो को हम क्या कहते हैं, दिमाग पर रखिएगा, ठीक है, इसके रेशो को हम क्या कहते हैं, बल्क मॉडुलस कहते हैं, <clears throat> बल्क मॉडुलस कहते हैं, ठीक है। क्यों बल्क मॉडुलस कहते हैं, इसका कारण वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन है, वॉल्यूम, इसकी वजह से इसे हम क्या कहते हैं, बल्क, ठीक है, मॉडुलस कहते हैं। यंग्स मॉडुलस ना कह के इसे हम वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन होने की वजह से बल्क मॉडुलस कहेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछे जाते हैं। चलो एक और क्वेश्चन देखो भाई, जो ऑयल लैंप है उसमें से ना ऑयल राइज करता है विक से ऊपर की तरफ, जो बत्ती होती है ना उससे ऑयल ना ऊपर की तरफ राइज करता है, उसका कारण क्या है, किस वजह से ऊपर की तरफ राइज करता है, उसका कारण क्या है, ठीक है। तो बेसिक है, ठीक है, कैपिलरी एक्शन की वजह से। किसकी वजह से, कैपिलरी एक्शन की वजह से। एक और क्वेश्चन देखिए, मैक्सिमम डेंसिटी वाटर की कितनी होती है, जल्दी से बताइए, मैक्सिमम डेंसिटी वाटर की कितने डिग्री सेल्सियस पे होती है। अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है बेटा। अपना CURRENT AFFAIRS का सेशन ना नौ बजे होगा, जैसे मैं आपको कह रहा हूं ना कि मैं आपको CURRENT AFFAIRS पढ़ाता हूं नौ बजे, तो वो एक स्पेसिफिक सेशन है जिसको अगर आप डेली करोगे ना तो आप आने वाले दस पंद्रह दिन में ना CURRENT AFFAIRS में उस्ताद हो जाओगे, सिंपल सी बात, ठीक है। फ्री ऑफ कॉस्ट है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक लगा रखा है, लाइव अमन लगा के रेफर कोड जुड़ जाना, ठीक है। अब मैक्सिमम डेंसिटी कितने पे होती है, चार डिग्री सेल्सियस, <coughs> एक हजार केजी के आसपास होती है। एक और क्वेश्चन देंगे, टॉपिक वाइज जीके क्लास कल होगी, हंड्रेड परसेंट गारंटी है, ठीक है, सुबह नौ बजे ही होगी। आज नहीं हुई थी तो इसका मतलब ये नहीं कि मैंने क्लास नहीं ली, सुबह मैंने आज क्लास कराई थी, वो एक डिस्कशन सेशन हो गया था, लेकिन भाई कल हम अपना टॉपिक वाइज जीके ही करेंगे, ठीक है। और बायोलॉजी है तो बायोलॉजी रह गए तो बायोलॉजी ही कर लेंगे, ठीक है। बारह तारीख और केमिस्ट्री और बायोलॉजी दोनों एक साथ उठा दूंगा, <clears throat> दोनों एक साथ उठा दूंगा कल सुबह नौ बजे इसी चैनल पे, मिस मत करना। अगर टॉपिक वाइज पढ़ोगे तो और ज्यादा बेटर रहेगा, उसमें science के साथ पॉलिटी भी हो जाएगा, हिस्ट्री भी, ज्योग्राफी, सब कुछ हो जाएगा, ठीक है। याद रखिए कल सुबह नौ बजे टॉपिक वाइज जीके। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, auxiliary bud develop into which of the following part of plant, जल्दी से देखो, ऑक्सिलरी बड हमारे प्लांट के कौन से भाग में बनते हैं, हमारे भाग के, देखो कल जो है ना टॉपिक वाइज जीके वो बायोलॉजी ही है और केमिस्ट्री साथ में पढ़ा दूंगा। कल टॉपिक वाइज जीके सुबह नौ बजे जो है ना बायोलॉजी है साथ में पढ़ा दूंगा। जैसे ये क्वेश्चन देखो, auxiliary buds are develop in which of the following part, ये ऑक्सिलरी बड्स ब्रांच में बनती है, डाल में बनती है ना, बहुत बेसिक क्वेश्चन है, डाल में बनता है। एक और क्वेश्चन देखिए, लॉन्गेस्ट लाइविंग ट्री, जल्दी से बताइए कौन सा लॉन्गेस्ट लिव ट्री है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
इजी क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है बहुत ही ज्यादा, ठीक है, बहुत ही ज्यादा इजी क्वेश्चन है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, कोमा इसका आंसर है, ठीक है, सिकोमा इसका आंसर है। ये एक टाइप का वृक्ष ही है, ठीक है, दिमाग रखिए, इस पे क्वेश्चन आता है, ठीक है। Aluminium is extracted from which of the following, aluminium किससे एक्सट्रैक्ट होता है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। एल्यूमिनियम किससे एक्सट्रैक्ट होता है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। देखो अच्छा क्वेश्चन है, एल्यूमिनियम किससे एक्सट्रैक्ट होता है, तो बेसिक है बॉक्साइट से। मैं आपको बता भी चुका हूं एल्यूमिनियम के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, और बॉक्साइट इसका आंसर है। Which metal is protected by the layer of its oxide, जल्दी से बताइए कौन सा मेटल प्रोटेक्ट होता है बाय द, मतलब मेटल की जो ऑक्साइड लेयर है ना वही उस मेटल को प्रोटेक्ट करती है। कौन सा मेटल है, कौन सा मेटल है, और अभी इसका क्वेश्चन हुआ है, अभी इसका लास्ट जो क्वेश्चन हुआ था वो इसी से संबंधित है। बताइए भाई, सेशन को लाइक करना, शेयर करना, जल्दी से बताइए। अच्छा एक बार कमेंट बॉक्स पे बताइएगा, अगर आप मुझसे पढ़ रहे हो, आपको अच्छा लग रहा है तभी आप पढ़ रहे हो, कौन कौन कल दोबारा आठ बजे इस सेशन में आने वाला है, ठीक है, एक बार कमेंट बॉक्स पे यस और नो लिखिए, ठीक है। और मैं आपको एक दो चीजें और एक्स्ट्रा कराऊंगा कल से, ठीक है, आपके लिए कुछ इंटरेस्टिंग कर दूंगा इस क्लास में। पहले मुझे बताइए कौन कौन कल रात को दोबारा इस क्लास में आने वाला है आठ बजे विदाउट नोटिफिकेशन, खुद wifistudy studios पे सर्च करके एट पीएम पे एग्जैक्ट, उसके बाद लेट नहीं, एट पीएम पे आएंगे तो सारे ही, घूमते फिरते नहीं, एग्जैक्टली एट पीएम पे, कि मतलब जब मैं एट पीएम पे क्लास स्टार्ट करूं तो तीन सौ चार सौ बच्चे लाइव हूं, ठीक है, एट पीएम पे एग्जैक्टली। टाइमिंग कह रहा हूं मैं आपको, क्वेश्चन मिस मत करो ना, आओगे तो सारे ही, ठीक है, एग्जैक्टली आठ बजे आओ। In which of the following muscular organism do not have exoskeleton, कौन सा इसमें से है, ठीक है, दिमाग रखिए कौन सा इसमें से ऑर्गेनिज्म है जिसमें एक्सोस्केलेटन नहीं होता, कमेंट करिएगा, एक्सोस्केलेटन नहीं होता, कमेंट करिएगा, ठीक है। आंसर क्या है, एम्फीबियंस है। तो अगर एम्फीबियंस के क्वेश्चन ना बहुत सारे पूछे जाते हैं कि जमीन और पानी वाला question, which of the following is a amphibian, ठीक है, तो ये सब चीजें, प्लांट किंगडम का एम्फीबियन क्या है, ये सब चीजें आपसे पूछी जाती है, ठीक है। बेटा नोटिफिकेशन नहीं आता इसलिए तो कह रहा हूं, नोटिफिकेशन यूट्यूब के हर सेशन का नहीं आ सकता। मैं सुबह नौ बजे पढ़ाता हूं, उसका नोटिफिकेशन नहीं आता, इतना अच्छा क्लास होता है टॉपिक वाइज का। अगर आप एक बार कल सुबह नौ बजे आ गए ना, आप डेली आने की सोचोगे सुबह नौ बजे, ठीक है। नोटिफिकेशन नहीं आता तो आप डायरेक्टली याद रखना कि wifistudy studios पे अमन सर एक तो रात को आठ बजे पढ़ाते हैं science और एक सुबह नौ बजे पढ़ाते हैं टॉपिक वाइज जीके। तो कल सुबह पहले टॉपिक वाइज जीके में आ जाना नौ बजे और रात को खुद wifistudy studio सर्च करके एट पीएम पे आ जाना, ठीक है। इतना कष्ट करो आराम से, ठीक है। आयरन का और कौन सा, जल्दी से बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा आयरन और है, कमेंट करिएगा कौन सा इन सभी में से आयरन और है, ठीक है।
बेटा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर है मैग्नेटाइट इसका आंसर है, ठीक है, मैग्नेटाइट इसका आंसर है। आयरन और कौन सा है? मैग्नेटाइट है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, एक और क्वेश्चन देखते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, ठीक है। कह रहा है वेलोसिटी और टाइम, ये वेलोसिटी है, ये टाइम है, और कह रहा है इसका जो स्लोप बनेगा ना, इस ग्राफ का जो स्लोप बनेगा वो क्या रिप्रेजेंट करेगा? आप मुझे खुद बताओ क्या रिप्रेजेंट करेगा, स्लोप क्या रिप्रेजेंट कर सकता है, बेसिकली क्या रिप्रेजेंट कर सकता है, ठीक है। वेलोसिटी और टाइम की अगर मैं बात करूं तो ये रिप्रेजेंट करता है एक्सेलरेशन को, ठीक है, त्वरण को, क्योंकि v अपॉन एक्सेलरेशन होता क्या है, acceleration is v upon t ना, एक्सेलरेशन क्या होता है, v upon t ही तो होता है, ठीक है। तो उसी हिसाब से क्वेश्चन है, which of the following is considered as physical basis of life, इसमें से कौन सा जीवन का भौतिक आधार है, जल्दी से बताइए। निम्नलिखित में से कौन सा जीवन का भौतिक आधार है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? निम्नलिखित में से कौन सा जीवन का भौतिक आधार है, आंसर क्या है? प्रोटोप्लाज्म इसका आंसर है, ठीक है, दिमाग रखना, प्रोटोप्लाज्म इसका आंसर है, मिस मत करना, ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, which among the following non toxic gaps help in the formation of enzyme. Question गलत है क्योंकि ना ये इसका ऑप्शन भी गलत दे रखा है, ठीक है, ऑप्शन गलत दे रखा है तो इस पे हम जाएंगे नहीं, मिस मत करना कोई भी। देखो यार एक चीज पक्की है कि अगर मैं डेली एक छोटी छोटी ट्रिक देखता हूं ना तो मेरे को याद रहता है, अब उसका इंतजार करोगे, ठीक है, उससे बढ़िया सभी ट्रिक एक बार में कर डालो, एक बार में कर डालो, पीडीएफ हंड्रेड परसेंट मिलेगी इस क्लास की। मैं आपको 50 टॉपिक की ट्रिक कराने वाला हूं, 50 टॉपिक की ट्रिक कराने वाला हूं। ट्रिक मैराथन कहां पे होने वाला है? कल दोपहर को साढ़े तीन बजे होगा, फ्राइडे, यानी कि कल दोपहर को साढ़े तीन बजे फ्राइडे, wifistudy मेन चैनल पर। कहां पर? wifistudy मेन चैनल पर सभी ट्रिक एक बार में साढ़े तीन बजे हो जाएंगे, ठीक है। तो कल दोपहर को साढ़े तीन बजे wifistudy चैनल पर जुड़ोगे तो आपको ये थंबनेल दिखाई देगा, ट्रिक मैराथन, सभी ट्रिक एक बार में, उसमें जुड़ना है सब। और इस क्लास में आओ ना तो एग्जैक्ट साढ़े तीन बजे आना, उसके बाद मत आना, मतलब आप टाइम पे आ जाओ, तीन का थोड़ा सा ज्यादा कर देना, ठीक है, उससे ज्यादा लेट मत करना। क्वेश्चन नंबर 57 देखो, arrangement of leaf in a plant is called at what, जल्दी से बताएगा, ठीक है, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? अगर मैं बोलूं कि भाई प्लांट का, प्लांट में जो लीफ का अरेंजमेंट है उसके लिए हम क्या टर्म यूज कर सकते हैं, खतरनाक क्वेश्चन है ये, ठीक है, खतरनाक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है बेटा, एक बार ट्रिक पढ़ के देखो, मेरी ट्रिक थोड़ी अलग है, ठीक है, मैं आपको लाइन वाले ट्रिक्स नहीं पढ़ाता, मैं आपको यूनिक ट्रिक्स पढ़ाता हूं जो आपको 100% पेपर में हेल्प करेंगी, ठीक है। मैं आपको उसके क्वेश्चन दिखा दूंगा जो आपको क्वेश्चन ट्रिक से सोल्व हो जाएंगे आपके, ठीक है, तो वो आपके लिए आसान हो जाएगा। फाइलोटैक्सी इसका आंसर है, ट्रिक पढ़ो और एक साथ मिल रही है तो वो तो बेस्ट क्लास होगा, आज तक का कोई सेशन ही नहीं है जहां पे ट्रिक एक साथ पढ़े, मैं तो सारी पढ़ा रहा हूं एक साथ कल, ठीक है।
<clears throat> इतना बड़ा क्वेश्चन दे रखा है, छोड़ेंगे कुछ नहीं है, लेफाई इसका आंसर है, पत्तेदार इसको कहते हैं। अभी 10-15 का लाइव टेस्ट होगा, है ना। देखो अब कोई कहे कि सर आप wifistudy पे कब पढ़ाते हो, wifistudy पे मेरे को एक ही टाइम है, दस बज के पंद्रह मिनट पर, अभी रात को ही होगा। एक मैं लाइव टेस्ट कराता हूं, वो क्या है, ये लाइव टेस्ट ऐसा है कि बच्चे पूरे दिन wifistudy पर पढ़ते हैं और रात को एक ना पेपर देने आते हैं कि भाई 50 में से 50 क्वेश्चन जीके के सोल्व करने हैं, सिलेक्शन लेना है, इसमें 50 में से 50 सोल्व करने हैं। तो आप, आप भी क्या है 10:30 बजे आज wifistudy पे आके लाइव टेस्ट पे कंपीट कर सकते हो, ठीक है, होगा अभी। Which of the following noble gas can form compound, कौन सा नोबल गैस जो है कंपाउंड फॉर्म करता है, कमेंट करेगा इस क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जेनॉन इसका आंसर। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए इनकरेक्ट स्टेटमेंट क्या है, पढ़ो पहले, थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट क्या है जल्दी से बताइएगा, फिर देखते हैं, पहले पढ़ लो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। देखो पढ़ लेते हैं एक बारी, ठीक है, कह रहे हैं, ठीक है, periods are horizontal row of element, ठीक है, चलिए और देखते हैं element in the same group have same valency, group have the element in consecutive, ये लिखा हुआ है isotopes are the element of same group, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन में इनकरेक्ट स्टेटमेंट क्या है, group have element with consecutive atomic. अच्छा अगर कंसेक्यूटिव एटॉमिक नंबर हो गया ग्रुप में तो फिर तो 1 2 3 4 ऐसे होगा ना, वो तो कभी होता ही नहीं ग्रुप में, कभी ऐसे होता ही नहीं, ठीक है, एक के बाद 3 आता है फिर 11 आता है, उस तरीके से आता है, कंसेक्यूटिव तो है ही नहीं। तो भाई ये तो क्वेश्चन स्टेटमेंट सी तो साफ कलर दिखाई दे रहा है, गलत है, ठीक है, ये क्वेश्चन नहीं करना, कर रखा है, कल किया था। Which of the following is an example of tissue, इसमें से कौन सा उतक का उदाहरण है, कमेंट करिएगा, इसमें से कौन सा उतक का उदाहरण है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। ठीक है, कौन सा उतक का उदाहरण है, कमेंट करेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कौन सा उतक का उदाहरण है, तो याद रखिएगा blood is a connective tissue, blood is a connective tissue, ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है बेटा। मैं आपको हमेशा इस क्लास में 70 क्वेश्चन कराता हूं, ठीक है, 70 क्वेश्चन ना वर्थ है आपको, कभी भी आप जाओगे ना आपको 10 15 20 क्वेश्चन कराए जाते हैं, मैं आपको बल्क में क्वेश्चन कराता हूं 70 क्वेश्चन डेली के। कल भी आप 8 बजे आओगे तो 70 क्वेश्चन ऑसम वाले मिलेंगे आपको, science के ही सारे। और science इतना इंपॉर्टेंट है ना, आने वाले सीईटी के एग्जाम में, आने वाले सभी एग्जाम में science की सबसे ज्यादा वैल्यू होने वाली है, science पढ़ो सारे के सारे। What is the minimum distance required to hear echo, echo गूंज को सुनने के लिए 17 मिनिमम डिस्टेंस है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, agronomy is the practice of raising what, जल्दी से बताइएगा एग्रोमनी में हम किस चीज को बढ़ाते हैं, किसका उत्पादन करते हैं, कमेंट करेगा इस क्वेश्चन का आंसर है।
जल्दी से बताइए एग्रोमनी में हम किसका उत्पादन करते हैं, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, कमेंट करिएगा। देखो हम उत्पादन किसका करते हैं एग्रोमनी में, क्रॉप प्लांट का, फसल के पौधे जो होते हैं ना उनका उत्पादन करते हैं। अच्छा क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। ये किसका एग्जाम्पल है, अच्छा क्वेश्चन है, ये किसका उदाहरण है। सत्तर क्वेश्चन करेंगे पूरे, सत्तर क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं पूरे, और डेली आठ से नौ पढ़ सकते हो आप इस science की क्लास में आके wifistudy studios चैनल पर। इवन सैटरडे संडे फ्राइडे हर दिन क्लास हो रही है ये क्लास, ठीक है, फिक्स है, ये अपना सेशन फिक्स है, होता ही है, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। चलिए ये देखो क्वेश्चन, ये आइसोटोप्स में ये किसका उदाहरण है, आंसर क्या है, आइसोबार का उदाहरण है, ठीक है। पहली बात तो ना, जब एलिमेंट ही दोनों अलग अलग हो गए ना तो वो आइसोटोप कभी भी नहीं होगा, है ना, तो इसी से अपना बन जाता कि आइसोबार उदाहरण है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। हाँ जी, नॉर्मल ब्लड शुगर लेवल कितना होता है, अस्सी से होता है। अभी ना CURRENT AFFAIRS की क्लास होगी, कितने बजे, नौ बजे। कोई कहे कि सर कहां पे आपकी CURRENT AFFAIRS की क्लास मिलती क्यों नहीं है, कैसे मिलेगी? जब आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखो लिखा हुआ है nine P M CURRENT AFFAIRS, उसको सीधा ओपन करना, ओपन करने के बाद लाइव अमन रेफर कोड लगाना और डायरेक्टली जुड़ जाना क्लास में, ठीक है। नाइन पी एम डेली, ठीक है, ठीक है, दिमाग पर रखिएगा नाइन पी एम डेली है और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में CURRENT AFFAIRS डाला है, लाइव अमन रेफर कोड लगाओ, फ्री क्लास होगी पूरी। हाँ जी, वन कैरेट ऑफ डायमंड किसके इक्वल होता है बताइए, कितने मिलीग्राम के इक्वल होता है, ठीक है। आज एक बच्चे का मैसेज आया था अक्षित शर्मा का, उस वजह से मैंने क्वेश्चन ज्यादा कर दिया आपके लिए, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, एक कैरेट डायमंड कितने के इक्वल होता है, एक अच्छा क्वेश्चन, आंसर क्या है बच्चे, दो सौ मिलीग्राम के इक्वल होता है, किसके, टू हंड्रेड एम जी के इक्वल होता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। देखो शॉक एब्जॉर्बर बनाने के लिए हमेशा हम बेसिकली स्टील को यूज करते हैं। बेसिकली किसको यूज करते हैं, स्टील को यूज करते हैं, <clears throat> ठीक है। चलिए, तो स्टील को यूज करने के लिए काम मतलब कारण क्या है, हम स्टील को क्यों यूज करते हैं, शॉक एब्जॉर्बर के रूप में हम स्टील को क्यों यूज करते हैं, क्योंकि उसका ना इलास्टिसिटी हाई है, ठीक है, इलास्टिसिटी हाई है, इस वजह से हम यूज करते हैं, ठीक है। आसान क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। चलो ये क्वेश्चन नहीं करना, बताइए क्वेश्चन आंसर। फाइनल क्वेश्चन है आज का, उसके बाद आपकी Unacademy की फ्री क्लास होगी CURRENT AFFAIRS नौ बजे। वीडियो के, इसी वीडियो के नीचे आपका ना सबसे पहला लिंक आ रखा है nine P M CURRENT AFFAIRS, और उसके साथ में लिंक है, वो क्लास का डायरेक्ट लिंक है, क्लास को डायरेक्टली ओपन करिए और लाइव अमन रेफर कोड लगा के जुड़ जाइए। एग्जैक्टली दस मिनट बाद क्लास स्टार्ट हो जाएगी नाइन पी एम का CURRENT AFFAIRS, और उम्दा CURRENT AFFAIRS है, ठीक है। ntpc में बहुत आउटपुट आया इस क्लास का, ठीक है। Sodium carbonate crystal lose the water molecule, उसको हम क्या कहते हैं, एफ्लोरेसेंस कहते हैं, ठीक है। तो दोस्तों जितने बच्चे देख रहे हैं अभी नौ बजे CURRENT AFFAIRS है, ठीक है, उसमें आओ सारे के सारे। और Unacademy के प्लस कोर्सेज जो है उनकी डिटेल भी मेरे को, मैंने आपको पहले ही बता दी है, एक बार बस आपको क्विक थ्रू करा देता हूं कि भाई अपना क्या क्या Unacademy में चल रहा है प्लस कोर्सेज में।
चलिए देखिएगा, बस इतना याद रखना, अभी CURRENT AFFAIRS होगा 9 बजे और लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ये CURRENT AFFAIRS की क्लास है 9 PM की, मिस मत करना कोई सा भी 9 PM की। और ऐसा नहीं कि आपको सर्च करना है कहीं जाके, आपके लिए लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दिया है, तो लाइव अमन रेफर कोड लगाइए इस क्लास में जुड़ने के लिए और 10 मिनट का वेट करिए, उतने 10 मिनट में इंडियन पॉलिटी सर्च कर लो यूट्यूब पे और देख लो, ठीक है। इसको ओपन करके रख दो और यूट्यूब पे एक बार रिसर्च कर लो इंडियन पॉलिटी, ठीक है, आपको पता चल जाएगा कैसे कैसे आप पढ़ सकते हो मुझसे, मेरे कंप्लीट बैचेस अवेलेबल हैं। अवेलेबल क्या अभी लाइव हो रहे हैं, 15 तारीख से इसकी क्लास है, ठीक है। जब 15 तारीख से क्लास है ना, तो उसमें अपना टारगेट क्या रखना है, हमने सभी सब्जेक्ट टारगेट रखना है कि एक ही साथ पढ़ लेंगे सब कुछ, ठीक है। तरीके से एसएससी टारगेट में हम सीईटी, आईबी, एसएससी के सभी एग्जाम कवर कराएंगे, सभी स्टैंडर्ड बुक से। लाइव अमन रेफर कोड यूज करना है और ऐसा नहीं कि इसमें आपकी फीस कुछ ज्यादा है, बहुत कम फीस है, नॉमिनल फीस है। एसएससी गोल सिलेक्ट करो और नॉमिनल फीस कैसे है कि आपको ना अगर 24 मंथ का लेते हो ना, 300 रुपए पड़ता है पर मंथ, 300 भी नहीं 280 रुपए पड़ता है, 280 रुपए पर मंथ पड़ता है अगर आप ये रेफर कोड लगा दो लाइव अमन, ठीक है। ये भी कम हो जाएगा, 325 का 280 हो जाएगा लाइव अमन रेफर कोड लगाते, ठीक है। तो इस रेफर कोड को लगाइए। अभी हम CURRENT AFFAIRS की क्लास में मिल रहे हैं, ठीक है। सेशन को मैं यहां पे एंड कर रहा हूं। 8 PM पे कल भी ये सेशन होगा एग्जैक्टली, ठीक है। सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए और 8 PM की क्लास में डेली जुड़ा करो। और अभी CURRENT AFFAIRS की क्लास होगी Unacademy में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, लिखा है 9 PM CURRENT AFFAIRS, उसे ओपन करो, लाइव अमन रेफर।